अब हम लोग अगले थ्योरम की ओर बढ़ते हैं। हमारा जो अगला थ्योरम है वह बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस थ्योरम की स्टेटमेंट को देख लेंगे, उसके बाद हम लोग इस थ्योरम को प्रूव करेंगे। इसका स्टेटमेंट कुछ इस प्रकार से है कि a function f is continuous at c, यानी एफ जो है हमारा कंटिन्यूअस फंक्शन है सी में। I double F, देखिए इस इफ का मतलब होता है if and only if. For each epsilon greater than 0 there exist delta greater than 0 such that mod f of x1 minus f of x2 less than epsilon when x1 x2 belongs to open interval c minus delta c plus delta। यानी यह जो x1 और x2 जो है कहाँ के एलिमेंट है, जैसे ये c है आपका, यानी c के नेबरहुड में ये आपका हो जाएगा c minus delta और ये आपका हो जाएगा c plus delta, यानी इस नेबरहुड में x1 और x2 कहीं से लिया गया है। ठीक है, देखिए थ्योरम बेसिकली क्या कह रहा है, जब आपका I double F रहता है if and only if condition, तो आपको यहाँ पर दो पार्ट लेके चलना है, एक नेसेसरी पार्ट और एक सफिशिएंट पार्ट। ठीक है, तो नेसेसरी पार्ट में आपको क्या लेके चलना होगा, देखिए नेसेसरी कंडीशन बोलिए या नेसेसरी पार्ट बोलिए, आपको एफ को कंटिन्यूअस लेके चलना है, एफ को कंटिन्यूअस लेके चलेंगे और हम यहाँ पर दिखा देंगे कि mod f of x one minus f of x two less than epsilon, इस चीज़ को दिखा देंगे। और सफिशिएंट कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, इस चीज़ को हम लोग लेके चलेंगे f x one minus f x two less than epsilon, और हम लोग उस कंडीशन में क्या देखेंगे, एफ कंटिन्यूस होगा। बात समझ रहे हैं? तो यही दो चीज़ हमको करना है। तो चलिए इस चीज़ का हम लोग यूज करेंगे और थ्योरम को प्रूव करेंगे। यह हमने रफ वर्क किया था जो आपको लिखना नहीं है। तो चलिए थ्योरम को स्टार्ट करते हैं और हम लोग इस थ्योरम को प्रूव करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं नेसेसरी कंडीशन, नेसेसरी कंडीशन या फिर नेसेसरी पार्ट या फिर फर्स्ट पार्ट आप जो बोले। ठीक है, इस पार्ट में हम क्या करेंगे, एफ को कंटिन्यूअस मान के चलेंगे। ठीक है, let f of x is continuous at c, f of x हमारे क्या है, कंटिन्यूअस है सी पर। ठीक है, that is f of x क्या होगा, टेंड करेगा एफ ऑफ सी पर as x tends to c by definition of continuity, by definition of continuity. हम लोग अब क्या करेंगे, यहाँ पर कंटिन्यूटी का डेफिनेशन यूज करेंगे। For given, for given any epsilon greater than zero there exist a delta greater than zero such that क्या हो जाता है, जो एफ ऑफ एक्स है इधर एफ ऑफ सी है तो यह हो जाएगा mod f of x minus f of c less than epsilon. ये कब होगा, व्हेन ये एक्स क्या है, सी पर टेंड कर रहा है तो mod x minus c less than delta. ठीक है, then we have to show that, then we have to show that, show that हमको क्या शो करना है यहाँ पर, ये शो करना है कि f of x one minus f of x two less than epsilon, then we have to show that f of x one minus f of x two less than epsilon when X one x two belongs to x minus c less than, यहाँ पर है ये क्या है, सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा के नेबरहुड, इसमें सी के नेबरहुड में बिलोंग कर रहा है एक्स वन और एक्स टू। यही चीज़ हमको दिखाना है, होल्ड्स, होल्ड्स, बात समझ रहे हैं, ये होल्ड करना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं। तो जैसे हमको यहाँ पर हमको मिला कि एफ ऑफ एक्स क्या आ रहा है, एफ ऑफ सी पर टेंड कर रहा है as x tends to c पर। तो हम लोग जैसे लेके चले for given any epsilon greater than zero there exist a delta greater than zero, greater than zero such that, क्या हमने लेके चला f of x minus f of c less than epsilon when, ये कब हो रहा है, जब आपका mod x minus c less than क्या है, डेल्टा है। और इसका मतलब देखिए मैंने आपको समझाया था कि minus delta x minus c और इधर प्लस डेल्टा आपका, ठीक है। यहाँ पे आपका जैसे माइनस सी है तो इधर आ जाएगा तो प्लस सी और इधर भी आपका प्लस सी प्लस डेल्टा, ठीक है। यानी एक्स जो बिलोंग कर रहा है सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा के ओपन इंटरवल में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि यहाँ से क्या हुआ, f of x minus f of c less than epsilon हो रहा है, कब हो रहा है, when x belongs to c minus delta और सी प्लस डेल्टा। बात समझ रहे हैं। <clears throat> अब हम लोग क्या कर रहे हैं, कोई भी दो पॉइंट लेके चल रहे हैं, therefore, therefore for x one comma x two belongs to, जैसे एक्स बिलोंग कहाँ क्या था, c minus open interval c minus delta और सी प्लस डेल्टा, उसी प्रकार से हमने कोई दो एलिमेंट लिया एक्स वन और एक्स टू जो इसी पर बिलोंग कर रहा है। अब जब हमारा एक्स था तो यहाँ पर हमने लिखा था f of x minus c, अब यहाँ पर एक्स वन है तो यहाँ पर लिखेंगे f of x one minus f of c, ठीक है, less than epsilon upon two. देखिए यहाँ पर भी आप एप्सिलॉन अपॉन टू ले लीजिए, यहाँ पर भी आप एप्सिलॉन अपॉन टू ले लीजिए, यहाँ पर भी आप एप्सिलॉन अपॉन टू ले लीजिए, क्योंकि हम f of x one minus f of x two करेंगे तो epsilon upon two, epsilon upon two करेंगे तो एप्सिलॉन होगा, इसीलिए ऐसे आप एप्सिलॉन एप्सिलॉन भी लेके चलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आप कुछ भी लेके चल सकते हैं। <clears throat> तो f of x one minus f of c हो गया, और एक क्या मिलेगा, f of x two minus f of c less than epsilon upon two, और ये दोनों का हमने मान लिया इक्वेशन नंबर स्टार। बात समझ रहे हैं, इसका नाम हमने क्या दे दिया, इक्वेशन स्टार नाम इसका दे दिया। अब देखिए अब हम लोग यहाँ से आगे काम करते हैं, ठीक है, यहाँ तक हो गया। अब हमको यहाँ से फाइंड क्या करना है, हमको फाइंड करना है f of x one minus f of x two जो लेस देन एप्सिलॉन होना चाहिए। तो इस चीज़ को हम लोग क्या लिख सकते हैं, इस चीज़ को हम लोग ऐसे लिख भी, ऐसे भी लिख सकते हैं कि mod of f of x one minus f of c plus f of c minus f of x two. कुछ नहीं किया हमने, माइनस एफ ऑफ सी यहाँ पर क्या और प्लस एफ ऑफ सी कर दिया तो काट के जीरो हो जाएगा, नहीं f of x one minus f of x two ही है ये, ठीक है। By property of mod function लगा देंगे तो जैसे प्लस वाला करते हैं तो क्या हो जाएगा, f of x one minus f of c plus Mod f of c minus f of x two. ठीक है, क्या क्या हमने by property of mod function, by property of mod function, देखिए ये तो हम लोग शुरू से करके आ रहे हैं इसलिए आपको भी ये याद हो गया होगा। ठीक है, एक less than equal to mod of x plus mod of y. ठीक है, और देखिए गुना वाला जब हम लोग यूज करेंगे mod of x into y, तो ये हो जाएगा mod of x into mod of y. तो यहाँ से आप माइनस कॉमन लेके गुना वाला करेंगे तो आप डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं f of x one minus f of c plus f of x two, f of x two minus f of c. ये हमने डायरेक्ट कर दिया। ठीक है, यहाँ से हमने डायरेक्ट इसको कर दिया। आप चाहे तो माइनस वन कॉमन लेके भी कर सकते हैं। हमने इस चीज़ का और इस चीज़ का यूज किया, ये मैंने आपको बहुत बार समझाया हूँ। ठीक है, देखिए f of x one minus f of c, f of x one minus f of c क्या है, less than epsilon upon two है। तो यहाँ से ये जो इनइक्वलिटी लेस देन इक्वल तो ये ओनली क्या बचेगा, लेस देन बचेगा, और इसके लिए हुआ एप्सिलॉन अपन टू, और इसके लिए भी क्या हुआ एप्सिलॉन अपन टू। ये हमने क्या किया, यूजिंग, यूजिंग स्टार। अब epsilon upon two plus epsilon upon two, यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, एप्सिलॉन मिल जाएगा। तो इस तरह से हम बोल सकते हैं यहाँ पर क्या मिलेगा, f of x one minus f of x two less than क्या हुआ एप्सिलॉन, लेस देन क्या हुआ f of x one minus f of x two mod के अंदर लेस देन एप्सिलॉन when. ये कब हुआ, जब हमारा एक्स वन एक्स टू हमने कहाँ से लिया के चला था, open interval c minus delta और सी प्लस डेल्टा से। आप देख पा रहे होंगे हम लोग यहाँ पर शुरू में लेके ही चले थे हम लोग यहाँ से। ठीक है, आप देखिए यहाँ पर एक्स वन एक्स टू कहाँ से लेके चले थे, c minus delta c plus delta के ओपन इंटरवल में। तो यहाँ से हमको ये चीज़ें मिल गया। ठीक है, तो इस तरह से हमने नेसेसरी पार्ट को प्रूव कर दिया। अब चलिए हम लोग बात करते हैं सफिशियंट पार्ट के ऊपर। सफिशियंट कंडीशन, सफिशिएंट कंडीशन या फिर कन्वर्ज पार्ट, या फिर कन्वर्ज पार्ट। देखिए फर्स्ट पार्ट में हमने क्या लेके चला, ऐप को कंटिन्यूअस लेके चला और इस चीज़ को हमने दिखाया। अब हम लोग इस चीज़ को लेके, लेके चलेंगे और ऐप को कंटिन्यूअस दिखाएंगे। Let for, let for epsilon greater than zero, ठीक है, हमने यहाँ पर let for epsilon greater than zero there exist a delta greater than zero such that f of x one minus f of x two less than epsilon. ये कब हो रहा है, जब हमारा हो n x one x two belongs to c minus delta और सी प्लस डेल्टा के ओपन इंटरवल में बिलोंग कर रहा है। तब हम यहाँ पर क्या दिखाएंगे, then we have to show that, then we have to show that, then we have to show that. तब हम लोग क्या दिखाएंगे कि एफ ऑफ एक्स जो होगा वह कंटिन्यूस होगा एट एक्स बराबर सी पर। तब क्या बोलेंगे, so that, then we have to show that f of x is continuous at x बराबर सी पर। ठीक है, that is हम इसको बोल सकते हैं कि for all epsilon greater than zero There exist a delta greater than zero such that अब एफ ऑफ एक्स आपका अगर सी पर एफ ऑफ एक्स कंटिन्यूस हो रहा है एक्स बराबर सी पर, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं f of x minus f of c less than epsilon when, ये कब होगा जब x belongs to open interval c minus delta और सी प्लस डेल्टा। बात समझ रहे हैं? ये हम क-, क्या किए, by definition of continuity, by definition of continuity कुछ नहीं किया हमने, केवल और केवल कंटिन्यूटी के डेफिनेशन का यूज किया, ठीक है। F of x minus f of c less than epsilon, यही चीज़ को हमको लाना है। और देखिए यहाँ पर होल्ड्स लिख देते हैं, होल्ड्स, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे f of x one minus f of x two क्या है, लेस देन एप्सिलॉन है, ये दिया हुआ, चूँकि f of x one minus f of x two less than epsilon, ये कब है, when x one comma x two belongs to open interval c minus delta और सी प्लस डेल्टा, यानी सी माइनस डेल्टा और सी प्लस डेल्टा के ओपन इंटरवल में है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि टेकिंग, हमको क्या दिखाना है, f of x minus f of c less than epsilon. तो एक्स वन को हम लोग एक्स से रिप्लेस कर देते हैं और एक्स टू को सी से रिप्लेस कर देंगे, एक्स वन के जगह पे एक्स पुट कर देंगे और एक्स टू के जगह पर सी पुट कर देंगे, तो मेरा थ्योरम प्रूफ हो जाएगा। टेकिंग एक्स वन बराबर एक्स एंड एक्स टू बराबर c, then we have, then we have, तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, एक्स वन के जगह पे एक्स मिला तो f of x, x two के जगह पर सी, तो यहाँ पर एफ ऑफ सी, ये मॉड के अंदर रहेगा लेस देन एप्सिलॉन when, यहाँ पर केवल केवल एक्स है तो लिखेंगे x belongs to c minus delta और सी प्लस डेल्टा। तो यहाँ से हमने क्या देखा कि hence f of x is, f of x क्या हो गया, इज कंटिन्यूअस एट एक्स बराबर c by definition of continuity, by definition of continuity. तो इस प्रकार डेफिनेशन की कंटिन्यूटी से हमने क्या दिखा दिया कि एफ ऑफ एक्स हमारे क्या है, कंटिन्यूअस है एट एक्स बराबर सी पर, और यही हमारा कंप्लीट प्रूफ है। This is the, this is the complete proof, complete proof of the theorem, और ये हमारे थ्योरम का कंप्लीट प्रूफ है। तो अब हम लोग देखेंगे बाउंडेड, ठीक है, बाउंडेड अबव देखेंगे, बाउंडेड बिलो देखेंगे, बाउंडेड के बारे में देखेंगे, फिर उससे रिलेटेड हमारा दो थ्योरम्स है उसको हम लोग देखेंगे अगले लेक्चर में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।